तुम्हारे बराबर दुनिया में कोई भिकारी नहीं होगा अगर तुम्हारे घर में बेटी नहीं है। कर तुम्हारे घर में है या तुम गाय को एक रोटी दे रहा हो गवमाता की सेवा कर रहा हो भले तुम्हारी गरीब परिस्थिती है भले तुम्हारे पास में कुछ भी नहीं है तो भी तुम्हें अगर गवमाता की सेवा करिये गाय को रोटी दिये गाय को चारा दिया है गाय बागय का धन घटेगा नहीं, उसके बागय का धन तुमको प्राप्त होगा, ये तीन के भागय का धन कभी नहीं कटता, पहला बेहन बेटी के भागय का, दूसरा गउमाता के भागय का, तीसरा संत ब्रहमन के भागय का, ये कभी नहीं घटता, ये बढ़ता है, ये घटने वा अगर में बेहर बेटी आई है और तुमने उसको एक सारी भी दी है तो तुमारे गटने वाला नहीं है वो बढ़कर ही तुमें मिले तुमने गाय को अगर एक रोटी दी है उसका भाग है तुमको प्रवल्ता मी प्रदान करें किसी संत ब्रह्मन को अगर आपने एक ग्लास पा यह करते हैं वागवान की करफा थी तो बेटी है हम कहते हैं पिस्मत वाले नहीं हो आध ये बेकार आप अगर तुमारे घर में बेटी में होती है पूचा गया किसी ने पूच्छा कि गुर्देव जिसके यहां पर बेटी नहीं होती, आप करते हैं, उसका भाग्यक्षा नहीं होता, यह बताओ, भगवान पिर बेटी क्यों नहीं देता, पिर तो बेटी देना चाहिए, हरे गटी के अगर में एक बेटी तो देना ही आपे टारा के नरक में से एक नरक ऐसा प्राइम करने वाले जी फीचूटफाते हैं, जिसने कनयादान नहीं करा होता हुद भेती नरक में पटका जाता हो, वो सबसे लंबा समय एक नरक में पटका जाता है जो aceite घए सबसक्र आपने प्रिश्न लिखा वड़ा सुन्दर है महाराजी शिवलिंग पर धतूरा तो रोज क्यों नहीं चड़ाना चाहिए चंकर भगवान को धतूरा कर चड़ाना चाहिए उसका विशेश ज्यान रखें यह से शिवरत्री है प्रदोश है या सोंबार है या कोई विशेश आपका उस्सव है तो आप शिवजी को धतूरा चड़ा सकते है या विशेश कोई बिमानी ऐसी लग गई है तो आप शिवर्ण कोई विशेश कोई पकल पैसी हो गई है जिसका इवारन नहीं हो रहा है है तो आप धतूरा चड़ा सबना सब्सक्रांने का विक्रम है रिफ़ी के लिए में 0 kg जन्गन में भिंगो कर धतुड़ां डंगो कर चड़ाया जाता है आयू की द्रधी के लिए।। अभीर में दुणक ऑङ्गो कर चड़ाया जाता है। अभीर को लगा खाता है जो लोग-मुपती द्धी का होते है। छोह मुंकटी है। रोग की मुद्ट है, घतूरे का भी किसमन होता है महाराज, बहुत भारी रोग है, बिमारी लग गई है, दापकर अपना काम कर रहे हैं, घर का भेक्ती बहुत बिमार हालत में पड़ा हुआ है, तो बेल पत्री के ब्रक्ष के नीचे भी शिवलिंग का निर्मान करकर धतूरा रोग है, श्री शिवाय नमस्तर, अहंकार से बंचीत हो जाएगा, पर देवता हैं और शंकर इनकी पिता हैं, और आज देवता कर करें कि आपने विश्टिया तो कौन सा बनाकाम कर दिया, पारवती जी की आँख में जलवर गया, आपके सामने अमरत का पात्र तक नहीं आय पातिया पाती सिली में आपको मौन कर रही ती, चुप कर रही थी, मत बहो इस बिश्च नेौय थीं के संसार विचित है, बढ़ा है हुआ है ते पारवति जी शहाण से कही जो छॉंकर भगवन पारवतिभाने विचा प्रेश के लोगों करें लूड़े देखो ईकार ब्र श्वन है उट तो डन डहुते जाने लगे नावं बेट पर चड़ कर जा रहे हैं इनमें इती हपतन नहीं है कम से कम एक पेदल चल लेता है एक का बजहन तो विचारा भुर्शब जेल लेता वह नंदी जेल लेता संकर जी बोले पारवती नीचे उतर लिए दोनों नीचे उतर लिए नंदी को पकड़ कर जाने में पिर आगे गए तो दूसरे गाओं के लोग बोले कितने मूर थे साथ में जब नंदी है तो भेट के जाने में क्या दिप्पति हैं तो पेदल चलने से क्या फाइदा नहीं होता तो बात दूसरे आता साधन नहीं है पर साधन है तो भेट के जाओ भेट के चलिए शिव जी बोले पारवति एक काम करो अब तुम अकेली बेढ़े हैं में तुम में लेकर चलिए दूसरे गाओं में पहुचे तो दूसरे गाओं के लोग बोले बताओ कैसा लुगाई का गुनाम है पत्नियों को बिठा कर ले जा रहा फुट अकट ज़र पारवति तुम नी ज़र बताओ कि यसा पती है विचारी दया तक नहीं आ रही विचारी इस्तिति सुंदर उसको देल खिच वारा उखुद बेठ कर जा रहा इसा हो रहा परत्य खोड़ जा रहा है विचारी यह सी और इतल चलिए जा रही शंकर जी वापिस नीचे उतर गया पारवति से का प पॉलए खिलाज चलें कि और से लाए लागी देवाएघर ऐस पाइब्णो करो घजन करो तो लोग कर देंगए और पागल हो गही और नीं करोगें तो लोग करदेंगे बताओ आौए चाती पर बाहं टागराएगी है जोड़कर जाई यह दुनिया के लोग हैं पारवती काहे भी नहीं रह सकते इसलिए क्या किसको रोईए चादर पानके सोईए आग लगे बस्ती में आपन रहो मस्ती क्यों किसके लिए रोना किसके लिए रोना पारवती संसार में ने बनाया है संकर करते हैं बनाने वाला में हूंगा जमरू बचता है बंद हो जाता है इस संसार भी उसी तरह है जब व्यक्ति मरता है दस दिन तक रोते हैं बारवे दिन आश्व पुछ जाते हैं एक महिना दो महिना तक याद करते हैं व्यक्ति को नहीं उस व्यक्ति ने जो काम किया थर्सकों वो होते तो केले लिया थे वो होते तो सिंफर लिया थे वो होते तो तुरंत सारा काम कर दें तो बच्चों का मु का है कां रिए दुनिया याथ करती है वागी का दुनिया का समन्द मुझे मरता वच्ष रहे दैट मैं बारा दिन न यह देटा दस दिन में प्रुबा क्लेटा बस प्यास को पुछ जाते हैं याद आते हैं तब कम